Current affairs के अगले टॉपिक के अंतर्गत <clears throat> एक आपकी रैंकिंग जारी की जाती है नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क के अंतर्गत। आपकी केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इंडिया रैंकिंग जारी की जाती है। तो इंडिया रैंकिंग 2023 आज हम पढ़ेंगे, देखने का प्रयास करेंगे। देखिए हमारे देश भर में जितने भी उच्च शिक्षण संस्थान हैं, जहां पर जो है एक तरीके से विश्वविद्यालय लेवल के जितने भी जो है संस्थान हैं, विश्वविद्यालय लेवल के अनुसंधान संस्थान है कई सारे, कई सारे नवाचार को लेकर संस्थान है, कुछ विज्ञान से जुड़े हुए संस्थान हैं, कुछ आपके कॉलेज भी हैं, है ना, कॉलेज भी हैं जो यूनिवर्सिटीज से जुड़े हुए हैं। तो <clears throat> इन सभी उच्च शिक्षण संस्थानों को लेकर हमारी जो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय उसके द्वारा एक जो है एक शुरुआत की गई नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क की, जिसको हम एनआईआरएफ बोलते हैं। ठीक है, एनआईआरएफ के द्वारा ये रैंकिंग जारी करता है। ठीक है, इंडिया रैंकिंग 2023 आपकी ये जारी की गई है। अब इसमें कई सारी कैटेगरी बनाई गई है, मैं कैटेगरी बता रहा हूं। एक कैटेगरी तो आपकी बनाई गई ओवरऑल की, समग्र की एक कैटेगरी बनाई गई आपकी, एक कैटेगरी आपकी बनाई गई है समग्र की। ठीक है, ओवरऑल ओवरऑल रैंकिंग जो है प्रदान की जाएगी। तो आपको ये वाली तो मतलब मैंडेटरी आपको पता ही होनी चाहिए। दूसरी रैंकिंग जो है वो है कॉलेज की, कि कॉलेज के अंतर्गत कौन नंबर एक है। ये जरूरी है एक प्रतिस्पर्धा के लिए। और आपको पता है कि विश्व स्तर पर जितनी भी रैंकिंग आती है ना, चाहे वो क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग हो, उन सभी में भी भारत की जो हमारी संस्थाएं हैं उनका स्थान काफी पीछे रहता है। तो वर्ल्ड में हम भी टॉप हंड्रेड में रहें, टॉप टेन में आ सकें, उन सबको लेकर के देश के अंदर भी एक ऐसी प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति होनी चाहिए। तो उसी के उद्देश्य में ध्यान रख करके इंडिया रैंकिंग आपकी चालू की गई है। विश्वविद्यालय, विश्व विद्यालय एक आपका ये है। तीसरा अनुसंधान संस्थान होते हैं आपके, अनुसंधान, और एक आपका नवाचार। ये आपकी टोटल पांच कैटेगरी बनाई गई हैं इसके अंतर्गत जो आपका इंडिया रैंकिंग है। और विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए, मतलब लगभग आठ विभिन्न विषयों से जुड़े हुए संस्थानों को रैंक यहां पर दी जाएगी। अब इंडियन रैंकिंग में सबसे पहली चीज है समग्र कैटेगरी में नंबर एक में कौन है। ओवरऑल कैटेगरी में, समग्र कैटेगरी में नंबर एक है आपका। पहली कैटेगरी कौन सी है? समग्र कैटेगरी, ओवरऑल कैटेगरी। तो समग्र कैटेगरी में नंबर एक में आपका है आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास, ये नंबर एक है ओवरऑल कैटेगरी में। नंबर एक में आईआईटी मद्रास है, चेन्नई में अवस्थित है, आपको पता है आईआईटीज हैं तो आईआईटी की स्थिति बेहतर रहती है। सभी आईआईटी की स्थिति बेहतर नहीं है, कुछ टॉप चार पाँच आईआईटी हैं जिनकी स्थिति बहुत अच्छी रहती है इंडिया में, जैसे IIT Madras, IIT Delhi, IIT Kanpur, IIT Bombay, ये सारे। जैसे आईआईटी पटना है तो अभी उसकी स्थिति इतनी अच्छी नहीं है, पर आईआईटी मद्रास नंबर एक पर है। दूसरे नंबर पे हमारा एक एक संस्थान जरूर याद कर लीजिए, भारतीय विज्ञान संस्थान। भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु में है, दूसरे नंबर पे ये रहता है हमेशा, भारतीय विज्ञान संस्थान, भारतीय विज्ञान संस्थान। <clears throat> दूसरे नंबर पे आपका ये है भारतीय विज्ञान संस्थान, पहले आपका आईआईटी मद्रास है। तीसरे नंबर पे आपका जो है वो है आपका आईआईटी दिल्ली, आईआईटी दिल्ली। ये टॉप थ्री आपको याद रखिए, आईआईटी, इसके बाद आईआईटी बॉम्बे है, फिर आईआईटी कानपुर है, लेकिन सबके याद कर पाना मुश्किल है। तो समग्र ओवरऑल कैटेगरी में आईआईटी मद्रास, इससे क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। अब इसके बाद आपका नेक्स्ट एक एक करके देखेंगे, विश्वविद्यालय की कैटेगरी पे भारतीय विज्ञान संस्थान को नंबर एक मिला है विश्वविद्यालय कैटेगरी में, भारतीय विज्ञान संस्थान, भारतीय विज्ञान संस्थान को विश्वविद्यालय की कैटेगरी में नंबर एक मिला है। ठीक है, कॉलेज कैटेगरी में मिरांडा हाउस नई दिल्ली में अवस्थित है, मिरांडा हाउस, हाउस, ठीक है, कॉलेज की कैटेगरी में मिरांडा हाउस। यदि अनुसंधान की बात करें तो अनुसंधान में भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु ही है, यही है आपका भारतीय विज्ञान संस्थान, ठीक है, बंगलुरु। और नवाचार की बात करें, इनोवेशन में बात करें तो आईआईटी कानपुर है, नवाचार में आपका आईआईटी कानपुर है। <coughs> ठीक है, ये टोटल आपके पाँच कैटेगरी बनाई गई थी, पाँचों कैटेगरी का मैंने आपको बता दिया। और भी ये देख सकते हैं, प्रबंधन के क्षेत्र में आईआईएम अहमदाबाद है, गुजरात का है, नंबर एक हमेशा रहा है प्रबंधन को लेकर के, जो <clears throat> management वगैरह के लिए क्लासेस, एमबीए वगैरह, आईआईएम अहमदाबाद। ठीक है, ये आपको ध्यान रखिएगा। कुछ और कैटेगरी है, मैं कुछ और कैटेगरी यहाँ पे ऐड कर रहा हूं विभिन्न क्षेत्रों में। एक तो आपकी प्रबंधन के क्षेत्र में, प्रबंधन के क्षेत्र में आईआईएम अहमदाबाद, ठीक है, प्रबंधन के क्षेत्र में आईआईएम अहमदाबाद। दूसरा आपका जो है फार्मेसी के क्षेत्र में, फार्मेसी, फार्मेसी में आपका है राष्ट्रीय औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान, यह हैदराबाद में है। राष्ट्रीय औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान, औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान, ठीक है, फार्मेसी के क्षेत्र में। इसके बाद दंत चिकित्सा के क्षेत्र में तमिलनाडु का एक है आपका सविता इंस्टीट्यूट है मेडिकल साइंसेस को तौर पे है दंत चिकित्सा, इसके लिए सविता इंस्टीट्यूट, सविता इंस्टीट्यूट आपका दंत चिकित्सा के क्षेत्र में। फिर विधि के क्षेत्र में एनएलयू बंगलुरु है आपका, लॉ के क्षेत्र में आपका है एनएलयू, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी आपकी बंगलुरु है, ये आपका नंबर एक है लॉ वगैरह के क्षेत्र में, ठीक है। इसके अलावा वास्तुकला, आर्किटेक्चर के तौर पे, ठीक है, जो वास्तुकला होते हैं, वास्तुकला इसके क्षेत्र में आईआईटी रुड़की है, आईआईटी रुड़की, ठीक है, आईआईटी रुड़की। इसके बाद एक और है लास्ट में एग्रीकल्चर को लेकर के, कृषि को क्षेत्र के लेकर के, कृषि के क्षेत्र में नंबर एक में है आपका भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, ठीक है। ये रैंकिंग आपकी हर साल दी जाती है, तो आप देखेंगे ये विषय है, प्रबंधन एक विषय है, फार्मेसी एक विषय है, दंत चिकित्सा एक विषय है, विधि एक विषय है, एग्रीकल्चर और वास्तुकला, ये विधि, ये सारे क्षेत्र हैं और बाकी आपकी कैटेगरी बनाई गई थी। तो कैटेगरी में ओवरऑल कैटेगरी में आईआईटी मद्रास है आपकी, ठीक है, नंबर एक पे। तो एक आपको इंडिया रैंकिंग याद रखना है, दिक्कत नहीं है किसी को, ये याद कर लेना। देखो मेरे साथ क्लास के साथ साथ याद करते चलो, तब तो हमारी और आपकी क्लास का बेनिफिट है। क्लास के साथ साथ ही जो है ना आपको याद रखना है सभी को, जितनी भी चीजें मैं आपको बता रहा हूं। अब अगला चलते हैं, नेक्स्ट है आपका, अगला है <clears throat> हाँ आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगला है आपका एक योजना आई थी, आप सबको पता है, उड़ान योजना। उड़ान योजना, उड़ान का मतलब है उड़े देश का आम नागरिक, उड़ान।
कई संस्करण आ चुके हैं इसके। अभी उड़ान 5.3 लॉन्च किया गया है। अब ये 5.3 है क्या, उड़ान 5.3 है क्या, पहले इसका एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझिए। देखिए, वर्ष 2016 में केंद्र सरकार के द्वारा पहली बार देश की नागर विमानन नीति लाई गई थी, नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी लाई गई थी और इसमें घोषणा ये की गई थी राष्ट्रीय नागर विमानन नीति के अंतर्गत कि हम चाहते हैं कि देश का हर एक नागरिक उड़ सके। अब उड़ने के लिए पैसा चाहिए, उड़ेगा मतलब पंख नहीं लग जाएंगे, बल्कि वो जो है आ, विमान की यात्रा इतनी सस्ती हो जाए कि आम नागरिक भी इसमें उड़ पाए। देश उड़े देश का आम नागरिक, यानी हर नागरिक देश का उड़ पाए। इसी के लिए अक्टूबर 2016 में उड़ान योजना शुरू की गई थी। तो उड़ान योजना आपकी शुरू की गई और 2016 के बाद लगातार इसको अपग्रेड करते रहे। ठीक है, उड़ान योजना को लेकर के मतलब रेट बहुत कम किए गए ताकि लगभग 2500-2600 की एक यात्रा जो है एक आम नागरिक के लिए पड़ पाए। जितना ट्रेन का सफर होता है फर्स्ट एसी से कम मतलब रेट पर जो है सभी को जो है एविएशन आसानी से सुलभ हो सके, ये उद्देश्य से ये जो है पूरी की पूरी पॉलिसी आ पाई और उसी को लेकर उड़ान योजना आपकी चालू की गई। तो पहली जो जो उड़ान भरी गई थी उड़ान योजना के अंतर्गत, वो भरी गई थी शिमला से दिल्ली। शिमला से दिल्ली, ये आपको ध्यान रखना है। पहला जो है शिमला से दिल्ली पहली आपकी जो है उड़ान योजना के अंतर्गत उड़ान भरी गई थी शिमला से दिल्ली। ठीक है, अब जो है सरकार का उद्देश्य यही था कि इसको लगातार और बेहतर करते जाएं। कई सारे फेजेस इसके आए, उड़ान 1.0, उड़ान 2.0, उड़ान 3.0, उड़ान 4.0। पहले उड़ान चालू हुआ आपका अक्टूबर में, उड़ान योजना, ठीक है, अक्टूबर 2016 में आपकी प्रारंभ हुई। इसके बाद उड़ान 1.0, उड़ान 2.0, उड़ान 3.0, ये इसी को अपग्रेड किया गया <coughs> उड़ान 4.0। यहां तक तो बात आ गई, ये सारी महत्वपूर्ण चीजें आ गई। अब देखिए आगे क्या हुआ। अब लगातार उड़ान योजना के चार चरण सफल हो गए। इसके बाद 21 अप्रैल 2023 को उड़ान 5.0 की शुरुआत की गई। अब इसमें क्या था, उड़ान 5.0 कब आया आपका, उड़ान 5.0 कब आया? उड़ान 5.0 आपका आया 21 अप्रैल 2023 को। 21 अप्रैल 2023 को उड़ान 5.0 आया। ठीक है, उड़ान 5.0 कब आया? 21 अप्रैल 2023 को इसकी शुरुआत की गई। उद्देश्य यही था कि देश के दूर दराज जितने भी क्षेत्र हैं जहां पर आज तक कनेक्टिविटी नहीं बन पाई है, जहां पर आज भी जो है एयर ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं हो पाया है, तो उन सभी क्षेत्रीय इलाकों को जोड़ दिया जाए। ठीक है, देश के अंतिम स्थल तक हवाई संपर्क जो है एस्टेब्लिशमेंट किया जाए और इसके लिए नागर विमानन मंत्रालय के द्वारा हेलीकॉप्टरों के लिए भी सुविधाएं प्रारंभ की गई। ठीक है, उड़ान 5.1 स्टार्ट किया गया इसी के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत हेलीकॉप्टर सेवा को भी जो है प्राथमिकता दी गई। हेलीकॉप्टर, ठीक है, हेलीकॉप्टर सेवा को भी प्राथमिकता दी गई। हेलीकॉप्टर मार्गों के लिए जो है 5.1 की शुरुआत की गई। उद्देश्य यही है कि जो देश के दूर दराज के क्षेत्र हैं, सुदूरवर्ती क्षेत्र हैं, उनको हेलीकॉप्टर के माध्यम से कनेक्टिविटी से बेहतर बनाना, मतलब कि हेलीकॉप्टर तक चीजों को लेकर के जाना। और 25 जुलाई 2023 को केंद्रीय विमानन मंत्री जो ज्योतिरादित्य सिंधिया है, उनके द्वारा खजुराहो मध्य प्रदेश में हेली शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। तो एक शिखर सम्मेलन आपका 2000 उसमें बुलाया गया था, हेली <clears throat> शिखर सम्मेलन सम्मेलन, ठीक है। हेली शिखर सम्मेलन कब बुलाया गया? खजुराहो में बुलाया गया, खजुराहो 2023 में आपका यह हुआ एमपी में। खजुराहो एमपी में हेली शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया और ये केंद्रीय नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया खुद मध्य प्रदेश से हैं, इनके द्वारा ये पूरा का पूरा स्टार्ट किया गया, ठीक है। और इसका 25 जुलाई को ये आपका स्टार्ट किया गया था, 25 जुलाई 2023 को हेली शिखर सम्मेलन आपका आयोजित किया गया। अब हेली शिखर सम्मेलन में ही उड़ान 5.2 को भी आरंभ किया गया। उड़ान 5.2 कब आरंभ किया गया? इसी टाइम पीरियड पे। और एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया, हेली सेवा लैंप, हेली सेवा ऐप आपका लॉन्च किया गया, जिसके माध्यम से आप जो है हेलीकॉप्टर को भी बुक कर सकते हैं, उसके माध्यम से भी आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। उसके माध्यम से आप अपनी यात्रा को सुगम बना सकते हैं। तो ये आपका जो है उड़ान योजना के अंतर्गत ये डेवलपमेंट है। अभी हाल ही में एक नया योजना लॉन्च किया गया है 5.3, 5.3 इसके अंतर्गत भी जो हेलीकॉप्टर है उन हेलीकॉप्टर्स की सीटें बढ़ाई जाए, है ना। लगभग जो है 9 सीट से लेकर 12 सीट तक के छोटे विमानों से जो है दूरदराज के क्षेत्रों से कनेक्टिविटी ऐड की जाए, यानी कि जो प्राइवेट जेट टाइप में होते हैं उनके थ्रू भी जो है आप यात्रा कर पाए। ओवरऑल गवर्नमेंट का एक ही उद्देश्य है कि बड़े स्तर पर जो एयर ट्रांसपोर्ट है उसको बढ़ाना, उसे सस्ता करना, उसे आम आदमी तक की पहुंच सुनिश्चित करना, ताकि आम आदमी भी एयर एविएशन से जुड़ पाए। तो उड़ान योजना, कोई भी उड़ान योजना है, ये सारी की सारी एविएशन से जुड़ी हुई है। नागर विमानन मंत्रालय के द्वारा इसको चलाई जा रही है। देश का आम आदमी भी उड़ पाए, अपना जो है एयर माध्यम से वो जो है अपनी यात्राएं कर पाए, उन सभी उद्देश्यों से इसको स्टार्ट किया गया है, ठीक है। सभी को क्लियर है उड़ान योजना? सभी को क्लियर है? जितने भी बच्चे हैं, किसी को उड़ान योजना को लेकर कोई दिक्कत तो नहीं है? हाँ, उड़ान योजना को लेकर कोई समस्या तो नहीं है? Current affairs समझ में आ रही है ना आप लोगों को? जितने भी मैं current affairs से जुड़े हुए सेशन अभी तक ले रहा हूं, मेरा उद्देश्य यही है कि current affairs में जितनी भी बारीक से बारीक चीजें आप लोगों को सभी को याद हो पाए, है ना, किसी को कोई दिक्कत ना हो।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। देखिए थोड़ा सा इमेज ब्लर होगी ये, बट आपको पता है एक ऑपरेशन चालू किया गया, ऑपरेशन समुद्रगुप्त। ऑपरेशन समुद्रगुप्त, ये वो समुद्रगुप्त नहीं है जिनका नाम इतिहास से जुड़ा हुआ है। ये आपका एक तरीके से नारकोटिक्स डिपार्टमेंट है हमारा जो है, है ना, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो जिसको हम बोलते हैं, जिसको हम एनसीबी कहते हैं। बड़ा चर्चा में रहा एक समय एनसीबी, जब शाहरुख खान के बेटे आर्यन को पकड़ा गया था तो एनसीबी बड़ा काफी चर्चा में था। तो 13 मई 2023 को भारत का नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा एक अभियान चालू किया गया और ये अभियान ऑपरेशन समुद्रगुप्त है। अब इस अभियान में बड़े स्तर पे जितने भी ड्रग्स हैं आपके, उन सभी ड्रग्स को पकड़ना, ठीक है, बड़े स्तर पे, और इसके द्वारा काफी सारा ड्रग्स पकड़ा भी गया। आप ये देख रहे होंगे पीछे कुछ लोग खड़े हैं, यहाँ पे कुछ सामान रखा हुआ है, सारा ड्रग्स है, ठीक है। समंदर के रास्ते से ड्रग्स आता है भारत में। आपको पता है, मैं एक छोटा सा यहाँ पे, ये हमारा देश इंडिया है, एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमें अपने देश की तरफ। इधर तो <coughs> इधर जो है स्वर्णिम अर्धचंद्र है, जिसे हम गोल्डन क्रिसेंट कहते हैं, स्वर्णिम अर्धचंद्र, सभी लोगों को बता देता हूं ये। और इधर जो है स्वर्णिम एक तरीके से त्रिभुज है, गोल्डन ट्रायंगल है, स्वर्णिम त्रिभुज। अब इसको स्वर्णिम नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि जो उत्पाद यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे बड़े स्तर पे अवैध खेती की जाती है, अफीम की, अफीम की, गांजा की, हीरोइन की, ये सब की। इसमें टोटल तीन देश आते हैं, ठीक है। स्वर्णिम जो है इसमें एक तो पाकिस्तान है आपका, फिर अफगानिस्तान है और इधर ईरान है। इन तीन देशों में अवैध अफीम, अफीम, हीरोइन और बहुत बड़े स्तर पर इसकी होती है। इधर तीन है, म्यांमार, म्यांमार, लाओस, ओस और थाईलैंड। इनमें बड़े स्तर पर अवैध अफीम की खेती, गांजा, हीरोइन, कोकीन जितने भी प्रकार के हो सकते हैं। इन्हीं में से एक होता है आपका मेथमेफेटामाइन। <coughs> मेथ फेटामाइन, मेथमेफेटामाइन एक तो आपका ये है, और दूसरा जो है आपका यहाँ पे जो नशीला पदार्थ है वो नशीला पदार्थ, एक तो ये है आपका नशीला पदार्थ, इसको अभी जब्त किया ऑपरेशन समुद्रगुप्त के तहत। यदि ये शब्द आपका पूछा जाता है कि ये क्या है मेथमेफेटामाइन, ये भी आपका एक तरीके का नारकोटिक्स है, ड्रग्स है आपका, इसको लगभग 2500 किलोग्राम आपका ये जब्त किया गया, ठीक है। ये 2500 किलोग्राम तक अभी ऑपरेशन समुद्रगुप्त के अंतर्गत जब्त किया गया। बहुत तेजी से जो है नशीले पदार्थों की जब्ती बड़े स्तर पर की जा रही है ऑपरेशन समुद्रगुप्त के माध्यम से। ये सारे के सारे जितने भी मैं आपको ड्रग्स बता रहा हूं, चाहे वो कोकीन हो, चाहे अफीम हो, चाहे वो चरस हो, चाहे वो गांजा हो, ये सारे के सारे व्यसन उत्तेजनकारी होते हैं, ठीक है। ये मतलब तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करते हैं और बड़े स्तर पर जो है डोपामाइन को रिलीज कराते हैं, और डोपामाइन जब बढ़ता है तो शरीर के अंदर जो है एक तरीके से सुकून सा मिलता है, और उस सुकून की चाहत में लोग जो है ड्रग्स के आदी हो जाते हैं, और ये आदी इतने बड़े स्तर पे हो जाते हैं कि फिर ड्रग्स के लिए अपना सब कुछ बेचने के तैयार हो जाते हैं। एक बार जो ड्रग्स का आदी हो गया उसके बाद फिर उसको उससे निकाल पाना बहुत कठिन होता है। हमारे देश में पंजाब वाले क्षेत्र में या नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन पे आप देखेंगे बहुत बड़ी स्तर पे लोग ड्रग्स से एडिक्टेड हैं, और देश के अंदर भी आप देखेंगे बड़े स्तर पे नशीले पदार्थ बिकते हैं, शराब बिकती है, ये सब चीजें होती हैं। तो नशीले पदार्थों का जो है सेवन बड़े स्तर पे बढ़ता ही जाता है, और ये बढ़ना कहीं ना कहीं पे अच्छी चीज नहीं है, ठीक है। तो एनसीबी के द्वारा ऑपरेशन समुद्रगुप्त 2023 से आपका स्टार्ट किया गया है, और ये ऑपरेशन बहुत महत्वपूर्ण कारक के तौर पे है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ये हो गया। अब आगे चलते हैं, एक आपका current affairs से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण जो है टॉपिक है। भारतीय वायुसेना के द्वारा विरासत केंद्र आपका प्रारंभ किया गया है। भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र बनाया गया, आपका एस्टेब्लिश किया गया है। विरासत का मतलब है वायुसेना की जो उपलब्धियां हैं, वायुसेना के द्वारा अभी तक किए गए जितने भी अभियान हैं, इन सभी की स्थापना की गई है कहां पर? चंडीगढ़ पे। भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र की स्थापना की गई है चंडीगढ़ पे। ध्यान रखिएगा इस बात को। भारतीय वायुसेना एक तरीके का म्यूजियम है, प्रदर्शनी हॉल है, कुछ भी कह सकते हैं। तो ये आपका जो है प्रारंभ किया गया, जो हमारी इंडियन एयरफोर्स है, Indian air force heritage centre आपका एस्टेब्लिशमेंट किया गया है, और ये चंडीगढ़ प्रशासन और इंडियन एयरफोर्स दोनों के बीच में एमओयू एक समझौता ज्ञापन हुआ है, ठीक है, उसी के तहत इसकी स्थापना की गई है। और आपको पता है हमारी हमारी वायुसेना का बहुत ही गौरवशाली इतिहास रहा है, और उस इतिहास को लोगों तक पहुंचाने के लिए ऐसे म्यूजियम्स की जरूरत है। ज्यादा से मैं तो कहता हूं हर राज्य की राजधानी में कम से कम एक म्यूजियम होना चाहिए हमारे देश की सेना से जुड़ा हुआ, तीनों सेनाओं से जुड़ा हुआ, ताकि उनके शौर्य, उनकी गाथा, उनके जो उनके द्वारा अभी तक कार्य किए गए हैं उन सभी कार्यों को लोगों तक पहुंचाया जा सके।
बड़े स्तर पर चीजों को पहुंचाना बहुत जरूरी होता है ताकि देश को पता चल चल सके कि हमारे देश में किस स्तर पे लोग जो है हैं। ठीक है, ये आपका पूरा का पूरा यहाँ पे एयरफोर्स की सारी उपलब्धियों को, सारे जितने भी चार्ट, जितने भी प्लेन हैं, जितने भी जो शहीद हुए उन सब के बारे में पूरी की पूरी कहानी है। तो कभी टाइम मिले, चंडीगढ़ जाना ना हो तो जरूर देख के आइएगा। <clears throat> आगे चलते हैं। देखिए केरल सरकार जो है, केरल सरकार जल बजट तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। आपको पता होगा कि जल बजट ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अब आज के आने वाला भविष्य जो है जल पे टिका होगा। पानी बहुत आधारभूत आवश्यकता है, पानी और हवा है ना, हवा भी दूषित होती जा रही है, पानी का भी पता चल नहीं रहा है। तो ऐसे में पानी की कितनी मात्रा है किसी राज्य के पास, है ना, पानी कितनी है, कितना पानी जो है हर साल यूज किया जा रहा है और कितना पानी जो है रिचार्ज हो रहा है, वाटर रिचार्ज हो रहा है, कितने एक्वाफायर हैं, कितने जलकुंड हैं, इन सबको जानने के लिए 17 अप्रैल 2023 को मुख्यमंत्री पिनरई विजयन, जो कि केरल के मुख्यमंत्री हैं, इनके द्वारा जल बजट प्रस्तुत किया गया, जिसमें बताया गया कि भाई वाटर की क्या स्थिति है। देखो भारत में पहली बार ऐसा किसी सरकार के द्वारा किया गया है, ताकि गर्मियों में आमतौर पे होता क्या है, सरकारों को पता ही नहीं है कि वहां पे जल की स्थिति क्या है, उसका उपभोग कितना हो रहा है, कितना, और गर्मी जब भी आती है तो पानी का संकट चालू हो जाता है आमतौर पे। तो उस संकट से निजात पाने के लिए केरल सरकार के द्वारा जल बजट प्रस्तुत किया गया है। तो भारत का पहला जल बजट वाला राज्य बन चुका है केरल। ठीक है, भारत का पहला जल बजट वाला राज्य कौन बन चुका है? केरल। ध्यान रखिएगा, भारत का पहला जल बजट वाला राज्य कौन बन चुका है? केरल। ठीक है, और इसके तहत जो है कई सारे ब्लॉक, कई सारी पंचायतों को जो है इसमें समाहित किया जा रहा है। आपको पता है कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा एक राष्ट्रीय जल सम्मेलन का भी आयोजन किया गया था इसी पिछले साल <clears throat> 22 से 24 मार्च 2023 को 2023 को यूनाइटेड नेशन के द्वारा संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन का आयोजन किया गया था अमेरिका में। ठीक है, 22 से 24 मार्च 2023 को यूनाइटेड नेशन के द्वारा अमेरिका में राष्ट्रीय जल सम्मेलन किया गया था। आपका अंतरराष्ट्रीय स्तर पे संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन न्यूयॉर्क में किया गया था। ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। तो केरल के द्वारा जल बजट आपका एस्टेब्लिशमेंट किया गया और केरल चाह रहा है कि राज्य के बारे में पता होना चाहिए कि राज्य में वाटर की कितनी उपलब्धता है, और ये चीज हर एक राज्य को करने की जरूरत है। हर एक राज्य जब ये कार्य करेगा तब बेहतर हो पाएगा। तो ये current affairs याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि किसने अपनी वाटर पॉलिसी जल बजट प्रारंभ किया, ये ध्यान रखिएगा। अगला जो है <coughs> भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम बनाया है जम्मू कश्मीर के एक जगह है बांदीपोरा जिला में एक गांव है जिसका नाम है अरगम गांव। अरगम, <clears throat> अरगम गांव जो है जम्मू कश्मीर में पड़ता है, जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में पड़ता है, ठीक है। जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में अरगम गांव है। जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में एक गांव है जिसका नाम है अरगम। ये क्या बना है? ये भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम बना है। भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम, भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम क्या है? अरगम। भारत का सबसे बड़ा पुस्तक ग्राम कौन सा है? अरगम आपका बनाया गया है। ये बांदीपुरा में पड़ता है। और देखिए विश्व भर में पुस्तकें, पुस्तक ग्रामों की जरूरत है, हर जगह पे पुस्तक ग्राम होना चाहिए। मैं तो कहता हूं हर गांव में, हर शहर में, हर क्षेत्र में इनको स्टैब्लिश किया जाना चाहिए ताकि लोगों को पढ़ने के प्रति उनका रुझान हो सके। आप मुझे जैसे आप देखते हैं जगह जगह पे शराब के ठेके खुले होते हैं, सरकार यदि एक बार चाह ले कि कुछ इसी तर्ज पे हर जगह पे लाइब्रेरी खुल जाए, है ना, हर एक गली मोहल्ले में एक पुस्तकालय खुल जाए, तो शायद लोगों का जो है पढ़ने के प्रति रुझान और तेजी से बढ़ सके, लोगों में क्रिएटिविटी बढ़ सके, लोगों में रचनात्मकता बढ़ सके, लोगों में ज्ञान बढ़ सके और लोगों का विकास हो सके। यदि सरकार इस दिशा में सोच ले, और मैं आपको सही बताऊं ये मेरा खुद का विजन है, यदि कभी समय मिला ऐसा तो कम से कम ज्यादा नहीं किसी एक पर्टिकुलर जिले में हर जगह पे पुस्तकालय होना चाहिए और वो पुस्तकालय सरकार के द्वारा जो है इस्टेब्लिशमेंट होने चाहिए ताकि वहां पे हर तरीके की पुस्तकें हों, लोग पढ़ना चाहें पढ़ पाए। तो वो चीज यदि इस्टेब्लिश हो जाए तो आप सोचिए कितना बढ़िया होगा। हमें पढ़ाई का नशा लोगों को लगाना चाहिए, तब जाकर के चीजें बहुत अच्छे से हो सकती हैं। तो पुस्तक ग्राम आपका इस्टेब्लिश हुआ है, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। बहुत सारे जो टूरिस्ट यहाँ पे आ पाएंगे वो इससे प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक के भारत के साहित्य इतिहास को सीख पाएंगे, यहाँ की लोक संस्कृति को जान पाएंगे। तो ये आपको ध्यान में रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी कई सारे बनाए गए हैं। विश्व का पहला जो है पुस्तक नगर बनाया गया है हे ऑन वे। हे ऑन वे कहां पड़ता है? वेल्स में, यूनाइटेड किंगडम पे। तो यूनाइटेड किंगडम में विश्व का पहला पुस्तक नगर ही बनाया गया है आपका, ठीक है। हे ऑन वे नाम है उसका, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। और ऐसे ही कई सारे पुस्तक ग्रामों के तौर पे अभी मान्यता प्राप्त हो रही है, कई सारे जगहों को, कई सारे जिले स्टैब्लिश किए जा रहे हैं, कई सारे। तो ये एक इनिशिएटिव है जो कि स्टार्ट हुआ है, हर जगह पे इसको स्टैब्लिशमेंट किया गया है। झारखंड में जामताड़ा आपको नाम सुना होगा, जामताड़ा कुख्यात है वैसे फिशिंग के लिए, वहां पे बहुत सारी ऑनलाइन, अ, वो होती है, लेकिन अभी जामताड़ा को हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला भी बनाया गया है, जहां के हर गांव में पुस्तकालय स्टैब्लिशमेंट हो रहे हैं। तो इस तरीके से यदि हम काम करना चालू कर दें तो बहुत अच्छा सा अच्छा होगा, बहुत बेहतर होगा। ऐसे ही जो है केरल का एक जगह है, केरल में धर्मदम एक जगह है, धर्मदम, वो पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। केरल में धर्मदम एक जगह है। तो यहाँ पे देखो कई सारे फैक्ट निकल के आ रहे हैं। अर्गम तो आपको पता चल ही गया, ठीक है। बांदीपोरा का जो अर्गम है ये भारत का पहला जो है पुस्तक ग्राम है। अर्गम भारत का पहला पुस्तक ग्राम आपका स्टैब्लिश हो गया। अर्गम के अलावा अब दूसरा हे ऑन वे है, हे ऑन वे ये आपका वेल्स में अवस्थित है, वेल्स यूके में स्टैब्लिश है, ठीक है। कहां पे है? वेल्स यूके में, जो कि विश्व का पहला जो है आपका क्या है, पुस्तक नगर है, ठीक है। इसके अलावा मैंने दूसरा आपको बताया जामताड़ा जो जिला है, इसमें हर गांव में पुस्तकालय की बात की गई है, जामताड़ा, ठीक है। हर गांव झारखंड में पड़ता है आपका ये झारखंड, ठीक है। और एक है धर्मदम, ये केरल में है आपका। ये पहला निर्वाचन क्षेत्र बना है जहां पर बड़े स्तर पे पुस्तक बन रहा है, पूर्ण पुस्तकालय वाला निर्वाचन क्षेत्र आपका पूरा धर्मदम स्टैब्लिश किया जा रहा है। तो ये ये जम्मू कश्मीर में है, बांदीपोरा में, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण जो है आपका ये current affairs है, ठीक है। तो किताबों से सबको जो है एक नई पहचान, किताबों के माध्यम से लोगों में जीवन में बदलाव। तो एक तो आपका current affairs जम्मू कश्मीर से ये वाला जुड़ा हुआ है, ठीक है। दूसरा current affairs मैंने केरल पहला आपका जल बजट बनाने वाला राज्य बन गया है। तीसरा आपका जो है यहाँ पे हमारे जो भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र स्टैब्लिशमेंट हुआ है, ठीक है। और ऑपरेशन समुद्रगुप्त आपका हो गया, ठीक है। और इसके अलावा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा ये इंडिया रैंकिंग 2023 आपकी हो गई। ये current affairs से जुड़े हुए महत्वपूर्ण पक्ष आप सभी के आज के सेशन में जुड़े हुए थे। तो ये इंपॉर्टेंट current affairs हैं आप सभी के जो परीक्षा में आपको पूछे जाएंगे। Current affairs का यह सिलसिला लगातार चलता रहेगा। Current affairs मैं इसी तरीके से आपकी कंप्लीट कराता रहूंगा, ठीक है। चलिए।